कि अस्सालामुलाइकुम्टेंस कैसे हैं हम एक तता हम आप कारवाफियस से होंगे हैं आज हम बनाने वाले हैं चिकन सूप चिकन कॉर्ण सूप बहुत ही बज़े था तो मैंने दो टीस्पून लिया है और इसको हम गर्यम करेंगे इसमें डालेंगे हैं चिकन अधा किलो कि इसको करेंगे पुराई जहां की आप समय में अधार है खम घची हम आगे इसका प्रहु चाहिए अधा कर्याकर जायों कि इसको मर्या है तो हर्टी वाला योज़ करें जल्दन लेलें, लैज लेलें और इसके विंग्स में हालो लेलें ज्यादा टेस्काडी योज़ करें तो फ्रेंड हमने चिकन को टेन मेरे कर प्राइए करना है आपिस समय क्लव है तरह इस नहीं हो जागा है अंचिए नियुक्ता आपका रजा शेधा है कि ना कर दो घम हो चीता है तो अब हम इसमें डालेंगे पाने तक्रेवन दो लीटर आप इससे काम यह ज्यादा भी कर सकते हैं तो मैं तो इसमें दो लीटर एड़ कर रहा हूं पानी अब यह हो गया पानी मेरा दो लीटर अब हम इसको अच्छे से बॉयल करेंगे पानी में हमने सिर्फ जो है नमक इस्तमाल करना है वांटी स्पॉन अब आप इसको बॉयल होते के लिए छोड़ देंगे यह मटर ली है मैंने तोड़े से और इसके बाद हम एड़ करेंगे स्वीट कार्म विया को बजार से मिल जाएंगे यह हमने एड़ कर दी है इसमें अच्छे से लाक है था कि हमारा जाना क्या होगी में अलो हो जाएंगे इसको अगामने देना है डाउ इसको हमने बॉयल करना है तकरीबन 25 मिनट अगर आपकी बास कुटो रहा है प्रेशर होकर तो अब इसको बॉयल करेंगे दस से बारा मिनट और थोड़ा सा लेसर भी एड़ कर देना इसमें तो फ्रेंड हमारा चिकन जो है और बॉयल होना स्टार्ट हो चुका है तो हम मजीद इसको जाना अभी दस मिनट था बॉयल करेंगे ताभी अच्छे से बॉयल हो जाए कि आप तो फ्रेंड हमारा जो चिकन है वो चुका है अब हम इसको निकालेंगे इसके रेशे बनाएंगे चिकन के फ्लेम को हम थोड़ा स्लो कर देंगे तो फ्रेंड हमारा चिकन निकाली है इनको दोबारा इसमें डाल देंगे ताकि यह आगे बाइल होते रहें और फ्लेम को कर देंगे तेज इनको पकाएंगे तो फ्रेंड हमें चिकन के देशे बना रहें अब इसको आपको सीसे में डाल देंगे ताकि यह बॉइल हो सचे अच्छे अच्छे से मिक्स करना है इसको अच्छे से मिक्स करना है अगर आप इसके थीगने सो ज्यादा रखना जाते हैं तो आप इसमें चाहर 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 पीडा सकते हैं लेकर यह दिन काफी हैं अच्छे से अच्छे से बरीक बरीक काटके इसमें सिर्का डाल के भूब के रख देना है अच्छे से अच्छे से अच्छे से अच्छे से इसमें गल चुका है और मटर भी तो अब हम इसमें डालेंगे कॉर्ण कॉर्ण फ्लोर जिसमें हमने पानी मिलाके अच्छे से इसको मिक्स कर लिया तो जब हमने इसको चिकन में डालना है तो साथ में चल्मश हिलाते रहना है ताकि यह कट्ठन नहीं तो ढ़्धा तोड़ा करके डालना है यह डाल दिया यह लाता है लाते रहना है साथ में इसको तो जुद्धा डालेंगे और यह साथ में इसे हलाते रहेंगे जॉल डालेंगे इंदे तेकनस की बहुत ही अच्छी है अगराब इसकी थेकनस बढ़ाना चाहें तो मैंने ये तेड़ पसलिये दर पान फॉबएंद तो आप ये अनुछ चार ले सकते हैं करें पूर इसके एंसरे नहीं तो फ्रेंड इसके बाद हम डालेंगे अंडा अंडे की सुफैदी लावने चमच को लाते रहने लावा उच्छ से इस अज़ पर दाल को इस ए ज़ाँ अब बनेगा वहाँ चैनीज छिकन कोर्नसोड अशेला शीप आरकले मेंसाव जीप आरकले मेंस लो चाल, तो में सक्णिट में सक्चिकन कोर्नसोड तो इस टाइम पर आते हैं हम देज में एक चमर्च पारी मिर्च प्लेंट पेपर डालने है और इसको मिक्स कर देने हैं इसको फ्लेम भी हमने बंद कर देने हैं आपको डिशोट कर देखाते हैं तो माशाला से फ्रेंड हमारा जो चिकन कॉर्ण सूबर वो तो जार है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ीजी सोया सॉस और दालेंगे इसमें चिरी सॉस और इसके बाद हम जो हरी मेंच हमने सिर्के में बगो के रखी दी वो डालेंगे इसके उपर तो माशाला हमारा जो चिकन कॉर्ण सूबर वो रेडी है माशाला बहुत ही प्यारा दने तो फ्रेंड जगरां को यह मरी रेस्पी अच्छी लेगी तो इसको लाइक करें शेयर करें और अमने कमेंट से हमें अब्ला करें शुक्रिया अल्ला हमाफीज शुक्जय कुद को अब्ले मानने किया अब्ला